India News के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। उत्तराखंड के लिहाज से आज ऐतिहासिक दिन है क्योंकि विधानसभा के पटल पर Ucc विधेयक पेश कर दिया गया है। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने चुनावी दौरान जो वादे आम लोगों से किए थे उन्हें एक एक करके पूरा कर रहे हैं और अब बारी है Uniform Civil Code की। Uniform Civil Code है क्या, इसे कैसे इंप्लीमेंट किया जाएगा और इससे क्या फायदा होगा, ये सभी चर्चाएं बहुत तेजी से उत्तराखंड ही नहीं बल्कि पूरे देश में हो रही हैं। यहाँ न्यूज रूम में भी चर्चाएं बहुत ज्यादा हैं। Uniform Civil Code के बाद क्या बदल जाएगा, क्या बेहतर हो जाएगा, और खास तौर से मैं आज महिलाओं से बात करूंगी क्योंकि जो महिलाएं हैं, लड़कियां हैं, वो क्या सोच रही हैं Uniform Civil Code को लेकर और क्या इसे उत्तराखंड के साथ साथ देश में भी लागू किए जाने की जरूरत लगती है क्या? रितु से शुरुआत कर लेती हूँ। जी बताएं आपकी Ucc को लेकर आप क्या सोचती हैं?
मैम UcC लेके जैसे कि पहले जो हमारे देश में ये था ना कि धर्म के जैसे Teen Talaq का भी एग्जांपल आपने सुना ही होगा। Teen Talaq में क्या था कि अ, ये शादी कर लेते थे और उसके बाद तलाक, तीन बार अगर तलाक तलाक बोल दिया तो तलाक हो गया, फिर उस लड़की के बारे में नहीं सोचते थे कि जिसको छोड़ दिया जाता था। तो अब ऐसा है कि उत्तराखंड में, उत्तराखंड के जो सीएम है उन्होंने एक कदम बढ़ाया है पूरे राज्य को एक समान रखने का, फिर वो किसी भी धर्म के हों या वो लड़की हो या लड़का हो पर्टिकुलर। और ये अनुच्छेद चौवालीस में खुद भी दिया गया है, तो इसको जो वो फॉलो कर रहे हैं मेरे हिसाब से वो बहुत सही है। और UcC पूरे राज्य, पूरे भारत में लागू होना चाहिए, क्योंकि जो hindu हैं, muslim हैं, सिख हैं, ये सब कहीं ना कहीं धर्मों के नाम से बांट दिए जाते हैं। और अभी आपने सुना होगा हिजाब के लिए, तो स्कूलों में क्या होता था, स्कूल में लड़की आ रही है तो हिजाब पहन के आएगी, या फिर स्कूल जो बना है वो एक बच्चों को मतलब एक पूरा यूनिफॉर्म के साथ, जो स्कूल की यूनिफॉर्म होती है सबको एक समान दिखने के लिए।
हालांकि ये आप ये आपकी थोड़ी सी चाहत बढ़ गई है। Uniform Civil Code के बाद सबके लिए कानूनी अधिकार तो एक होंगे, लेकिन एक थोड़ा सा भ्रम ये भी है कि क्या इसे लागू होने के बाद हमारा पहनावा बदल जाएगा या क्या हमें पूजा या नमाज पढ़ने का या इबादत करने का तरीका बदल जाएगा? तो ऐसा कुछ नहीं होगा। धार्मिक मान्यताएं आपकी वैसे ही रहेंगी जैसे आप मानते रहे हो, लेकिन हाँ कानूनी तौर पर आपकी चीजें बदल जाएंगी। और जिनका आप खुले दिल से स्वागत कर रही हैं और कह रही हैं उत्तराखंड के साथ साथ देश भर में इसे लागू होना चाहिए।
एग्जैक्टली मैम, मैं जो बोल रही हूँ जैसे स्कूल में है तो आपने इससे पहले भी केसेस सुने होंगे हिजाब के लिए कि लड़कियां हिजाब भी पहन के आए, तो मैं ये बोलना चाहती हूँ कि स्कूल में पर्टिकुलर कोई हिजाब नहीं है, वहाँ पे जो बच्चे पढ़ने आते हैं जो डिसिप्लिन है उसको फॉलो करना है, ना कि धर्म को प्रमोट करना है कि ये इस धर्म से है। तो मैं इसलिए खुश हूँ और ये पूरे भारत में लागू होना चाहिए।
और हिजाब का जब केस आया था तो बहुत से लड़के ऐसे भी थे जो भगवा पटके और गमछा या उसे अंगवस्त्र जो भी आप कहिए वो गले में डालकर पहुंच गए थे, जय श्री राम के नारे लगा रहे थे। तो ना ये चीज़ें सही हैं ना वो चीज़ें सही हैं। हाँ, यूनिफॉर्म तरीके से आकर आप स्कूल कॉलेज में जाते हैं तो पढ़ाई का भी बेहतर माहौल रहता है। UcC Uniform Civil Code खास तौर से मुझे ऐसा लगता है लड़कियों के अधिकारों को, महिलाओं के अधिकारों को ध्यान में रखा गया है। अभी Teen Talaq का जिक्र हो गया, लेकिन जो पैतृक संपत्ति में महिलाओं को, लड़कियों को अधिकार नहीं मिलता था, अब इसके तहत वो भी मिलेगा। आपको सबसे अच्छा पॉइंट कौन सा लगता है?
मैम एक तो ये कि इसमें सब एक इक्वल रहेंगे, जाति धर्म मतलब इक्वालिटी रहेगी, जेंडर इक्वालिटी भी है इसमें, तो फिर सब एक तरह इक्वल रहेगा जैसे कि धर्म को लेके काफ़ी भेदभाव होते थे तो इससे ये भी काफ़ी कुछ कम भी होगा। सब एक तरह से समान देखे जाएँगे जो मतलब काफ़ी विवाद वगैरह होते थे उस इससे अब ये भी कम होंगे ये काफ़ी कुछ हो सकता है।
जैसे कि Uniform Civil Code समान नागरिक संहिता नाम ही है और सभी नागरिकों को समान अधिकार मिले, ये सोच भी है। आ, आपको क्या लग रहा है Uniform Civil Code कितनी बड़ी ज़रूरत थी आज के समय की?
देखिए, ये Uniform Civil Code अगर देश स्तर पर बात की जाए तो उसकी मांग हो रही है, लेकिन कहीं ना कहीं जब ये मुद्दा उठा तो ये अ, हमारे आर्टिकल चौवालीस में ऑलरेडी मेंशन्ड है। तो वहाँ पर जब बाबा अम्बेडकर साहेब अम्बेडकर ने इसको मेंशन किया तभी ये कह दिया था कि जब समाज इसको एक्सेप्ट करे तभी इसे लागू किया जाए। तो अभी समाज उतना मुझे लगता है तैयार नहीं है। हालाँकि उत्तराखंड में ये बात हो रही है, UCC लागू हो रहा है, तो क्या समाज से ये पूछा गया है, सर्वे हुआ कुछ? और सेकंड चीज़ ये है कि अगर देश स्तर की बात करें तो हम लोग विविधता में एक्सेप्ट करते हैं। अगर और हर हर किसी का कल्चर और संस्कृति अलग अलग है, अगर डेमोग्राफी भी अलग अलग है। ये जो नॉर्थ के हिंदूज़ हैं और साउथ के हिंदू हैं उसमें भी अपना डिफरेंस है, वहाँ पर भी कज़न मैरिज होते हैं। तो अगर पक्ष की बात करें तो इसमें सेकुलरिज्म को बढ़ावा मिलेगा कहीं ना कहीं, हम सेकुलर और बढ़ेंगे, सारी चीज़ें हर चीज़ में समान होगा। जैसे आप पॉलीगैमी की बात करें, बहुविवाह की बात करें तो अल्पसंख्यकों में पॉलीगैमी होती है, तो वहीं साउथ में भी ऐसा होता है कि हिंदू में भी होती है। तो सबके बहुत डाइवर्सिटी है, लेकिन कहीं ना कहीं अगर UCC हम बनाते हैं तो ये हमेशा मेंशन करना पड़ेगा कि इस पूरे कानून में हम ज़ीरो कहीं लूप होल ना हो इसे, क्योंकि कहीं ना कहीं लूप होल मिल जाते हैं। अगर हम गोवा की बात करें तो वहाँ पर लूप होल, बड़ी बात यह है कि वहाँ पर हिंदुओं के लिए पॉलीगैमी की व्यवस्था दी गई है, पुर्तगालियों ने दी है, लेकिन वहाँ पर मुस्लिम शरिया लॉ को वहाँ पर अमान्य माना गया है। तो इस तरह से UCC उत्तराखंड में देखना होगा कि किस तरह से इसके नियम हैं महिलाओं के लिए और मुस्लिम और अल्पसंख्यकों के लिए, क्योंकि माना जाता है कि UCC जो देश स्तर पर है वहाँ पर उसे अल्पसंख्यकों के लिए खतरा बताया जा रहा है, इसलिए बार बार जब भी विचारणीय हो रहा है तो मुस्लिम लीग इसे एक्सेप्ट नहीं कर रही है, सिख समुदाय भी इसे एक्सेप्ट नहीं कर रहा है। अभी तक एक्सेप्टेंस इस देश स्तर वाली UCC पर नहीं बन पाई है। देखना होगा कि देश स्तर पर बनती है नहीं। अब उत्तराखंड में तो UCC लागू हो चुका है, ये एक बात तय है, महिलाओं के लिए ये सबसे अच्छा होगा क्योंकि समान हर चीज़ मिलेगी, पॉलीगैमी ख़त्म होगी और बहुत सारी चीज़ें जैसे भत्ता होता है, जैसे अगर पुरुष छोड़ देता है महिला को, उसके बाद उसके जीवन यापन का क्या होगा, हिंदुओं के लिए है लेकिन मुस्लिम के लिए नहीं है, तो उसमें भी देखना होगा कि कैसे उसे मिलता है, इसमें अंदर क्या है जटिलता वो देखनी होगी। और ये देखना होगा कि उत्तराखंड में UCC किस तरह से काम करता है और देश स्तर पर इसे कब एक्सेप्टेंस मिलती है।
आज उत्तराखंड में जो विपक्षी विधायक थे वो कह रहे थे कि भाई हमें ड्राफ्ट की कॉपी नहीं मिली और आ, हम इसकी बारीकियों को समझ नहीं पाए, तो मुझे लगता है बारीकियाँ पूरी अच्छे से ये पढ़कर हमारे साथ बातचीत कर रही थी और उन्होंने एक एक पॉइंट पर बात की, एक एक पॉइंट जो जितना ज़्यादा ज़रूरी था उस पर बात होनी चाहिए थी। और जिस तरीके से UCC को लेकर अभी बात हो रही है उत्तराखंड में विधानसभा में, जब इस वो इसे पेश कर दिया गया तो देश में हलचल बहुत तेज़ी से बढ़ी है। ये हो रहा है कि भाई उत्तराखंड का नंबर आ गया, क्या देश का भी आएगा, या फिर कुछ लोग डरे हुए हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए। कांग्रेस तो ये भी कह रही है कि आने वाले चुनाव को देखते हुए ध्रुवीकरण की राजनीति है। आप पर्सनली क्या सोचती हैं as a female?
As female अगर हम बात करें तो मुझे नहीं लगता कि UCC में फीमेल्स के लिए ऐसा कुछ भी है जो उन, उनके लिए नुकसानदायक हो सकता है। इवन UCC से आपको बहुत फीमेल्स के लिए तो बहुत ज़्यादा आपको वरीयत दी जा रही है एक तरह से। और अगर मुस्लिमों की बात करें तो बच्चा गोद लेने की बात करें तो मुस्लिमों में ये था कि गोद नहीं ले सकते हैं और उनका वारिस नहीं बन सकता है वो। लेकिन ये UCC से आप बच्चा गोद भी ले सकते हैं और उसका आप आपका वो बच्चा वारिस भी बन सकता है आपके ख़ानदान का। और ये एक तरह से बहुत अच्छा है कि कुछ कुछ लोग हैं जिनके बच्चे नहीं होते हैं, उनको बच्चों की लालसा होती है। तो आपको एक तरह से ये एक मुझे नहीं लगता इसमें कुछ बुराई है अगर इस उस नज़रिए से देखें। और महिलाओं के साथ ये मुस्लिम महिलाओं की बात करें तो उनके साथ ये बहुत गलत होता था, एक पत्नी है उसके रहते हुए दूसरी पत्नी भी आ जाती, तो ये उनके का शरिया कानून की बात करें उनके में ये जायज़ है। लेकिन मुझे नहीं लगता कि अगर महिला होते हुए मुझे ये कहीं से जायज़ नहीं लगता है। तो ये बहुत अच्छी हुआ कि एक साथ आप चार शादी नहीं कर सकते, आपको अगर एक पत्नी ज़िंदा है तो आप दूसरी पत्नी नहीं ला सकते हैं, ये बहुत अच्छी बात है। तो मुझे ये बहुत अच्छा लग रहा है अगर हम मतलब कि आगे एज़ गर्ल देखें तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि।
मेल मेल डोमिनेटिंग ये कंट्री है हमारे हिंदुस्तान, और अब यहाँ पुरुष तो ठीक ठाक रहते हैं, लेकिन जो दुर्गति होती है या फिर ये कहिए जो अधिकारों की बात होती है उसमें महिलाएं कहीं ना कहीं पिछड़ जाती हैं। कशिश, आपको क्या लग रहा है UCC को लेकर, क्या अच्छा आपको महिलाओं के लिए नजर आ रहा है जो अब तक तो नहीं था?
UCC का जो प्रस्ताव रखा गया है वो मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा है क्योंकि उसमें महिलाओं के लिए ज़्यादा सोचा गया है। जैसे कि हमने इसमें लिव इन रिलेशनशिप के बारे में भी पढ़ा है कि लिव इन रिलेशनशिप में अगर कोई है तो उसको रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा, उनके पेरेंट्स को पता होगा और अगर लिव इन रिलेशनशिप में कोई बेबी होता है, कोई बच्चा होता है तो उसको भी प्रॉपर्टी में समान अधिकार मिलेगा। और महिलाओं के लिए भी ये भी बताया गया है कि अगर जैसे पहले होता था कि सिर्फ बॉयज़ को ही उनके घर में जो है प्रॉपर्टी मिलती थी, लेकिन अब इसमें लेडीज़ महिलाओं को भी, लड़कियों को भी बराबर का हक दिया जाएगा कि उनको उनको भी फिफ्टी फिफ्टी प्रॉपर्टी उनको भी मिलेगी। तो मुझे ये UCC का जो प्रस्ताव रखा गया है ये काफ़ी अच्छा लग रहा है क्योंकि ये कहीं ना कहीं महिलाओं के हित में भी है।
कुल मिला के मैम ये जो UCC है ना वो किसी प्रकार का मतलब अगर एक बात बोलूँ मैं, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का मानना था कि ये जो UCC है वो किसी तरह का ये किसी पे थोपा नहीं जा रहा है, ये एक प्रस्ताव है जो लोगों को एक कदम आगे बढ़ाने के लिए है। तो इस पे जवाहरलाल नेहरू का मानना था कि अभी वो समय नहीं है कि अभी भारत को एक कदम आगे बढ़ाया जाए या ये लागू किया जाए, क्योंकि भारत एक पर्टिकुलर किसी समुदाय या धर्म का देश नहीं है, तो उनका ये मानना था। लेकिन अभी अभी हम खड़े होकर बोल सकते हैं कि भारत किसी धर्म का नहीं है, भारत एक इंसानियत इंसानियत कह लो ना, एक कदम आगे बढ़ रहा है और बढ़ेगा। तो UCC सिर्फ उत्तराखंड में नहीं, पूरे भारत में होना चाहिए।
कहीं से तो शुरुआत होनी थी, तो आज़ादी के बाद पहला राज्य बनेगा उत्तराखंड जहां से इसकी शुरुआत हो रही है। और जैसे मैंने न्यूज़ रूम की फीमेल से, फीमेल कुलीग से बात की, उनका ये कहना है कि हाँ जल्द ही इसे देश में लागू किया जाना चाहिए। मुझे लगता है कुछ और आ, मेरी कुलीग्स हैं यहाँ, उनसे मुझे बात कर लेनी चाहिए। आकांक्षा चूंकि हर खबर पर नज़र रखती हैं, आकांक्षा, UCC को लेकर आप क्या सोच रखती हैं? टीवी पर भी अपनी नज़र रखिएगा, लेकिन UCC को लेकर एज अ फीमेल आप क्या सोचती हैं?
I think UCC अच्छा है क्योंकि कई महिलाएं हैं जो उनको उनका हक मिलेगा। कई बार क्या होता है कि अ, जो खासकर एक पर्टिकुलर कम्युनिटी की बात करें तो सभी के लिए समान अधिकार नहीं है। तो UCC आएगा तो समान अधिकार रहेंगे। भारत में रहने वाली हर नारी को, हर हर महिला को, चाहे वो किसी भी कास्ट की हो, किसी भी रिलीजन की हो, किसी भी कम्युनिटी से आते हैं, उनको इक्वल अधिकार मिलेंगे, चाहे वो शादी को लेकर हो, त, शादी की एज को लेकर हो, तलाक को लेकर हो, इवन लिव इन रिलेशनशिप को लेके भी। तो ये महिला सशक्तिकरण की तरफ एक अच्छी पहल है और मैं इसका स्वागत करती हूँ।
यानी कि न्यूज़ रूम की हर महिला स्वागत कर रही है। दीक्षा को मैं कैसे छोड़ सकती हूँ? दीक्षा, लड़कियां तो खूब खुले दिल से स्वागत कर रही हैं और मुझे लगता है वो लड़कियां भी जिनकी 10-12 साल की एज में शादी हो जाती थी वो भी रिलीफ महसूस करेंगी।
मुझे लगता है ये जो कानून बना है वो हर जगह भी लागू होना चाहिए क्योंकि सबको समान अधिकार मिले और महिलाओं को हर संपत्ति में अधिकार मिले। तो ये कानून महिलाओं के लिए भी और जो अ, मतलब जो कानून हर रिलीजन में अलग अलग हैं वो सबके समान अधिकार क्योंकि सभी समान हैं और हमें कोई भेदभाव नहीं करना चाहिए। तो उस हिसाब से ये अधिक मतलब बिल बहुत अच्छा है। मुझे लगता है कि ये आगे बहुत जगह लागू भी होना चाहिए और होगा भी मुझे लगता।
आज जब विधानसभा में इसे पेश किया गया तो भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय श्री राम, इस तरह के नारे लगे। विपक्ष ने ऐतराज़ भी जताया, लेकिन कुल मिलाकर मैंने आज फीमेल से बात इसलिए की है क्योंकि इस कानून में ठीक है पुरुषों के लिए भी बातें हैं, लेकिन मुझे मेनली ये लगा कि इसमें महिलाओं को लेकर ज़्यादा बातें हैं। शिखा छूट गई थी, शिखा से भी मैं बात कर लेती हूँ क्योंकि हम अंतिम पड़ाव पर इस वीडियो के हैं। शिखा, UCC कैसा लग रहा है?
मैम बहुत ही अच्छा लग रहा है और जान करके बहुत खुशी हो रही है कि अब इससे हर एक नागरिक को समान अधिकार मिलेगा। जो चीज़ें थोड़ी बहुत कॉन्स्टिट्यूशन में होने के बाद भी हम उसका प्रॉफिट नहीं ले पाते थे, वो पूरी दुनिया उसके बारे में नहीं जानती थी, बहुत सारे लोग अपने अधिकारों से वंचित रह जाते थे, सबको उनका अधिकार मिलेगा मैम।
अधिकार मिलेगा और ख़ास तौर से जो फीमेल कोलीग्स हैं आज उनके चेहरे की चमक बढ़ी हुई है और वो ये कह रही हैं कि भाई सिर्फ उत्तराखंड नहीं, अब तो इसे देश में लागू हो जाना चाहिए और सभी को इसका सपोर्ट करना चाहिए। हालांकि राजनीति में आपने देखा है सत्ता पक्ष विपक्ष सभी अपनी अपनी बातें रखते हैं, ऐतराज़ भी होता है, कुछ मनमुटाव भी होते हैं और अब एक एक राय होती नहीं है किसी भी चीज़ को लेकर, लेकिन जब इम्प्लीमेंट हो जाता है ऐसा कानून तो फिर उसे फॉलो भी करना पड़ता है। अब इंतज़ार UCC का उत्तराखंड में हो रहा है, बाकी देश को लेकर आप क्या सोचते हैं और UCC को लेकर आप क्या सोचते हैं ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में, आपके कमेंट का इंतज़ार होगा।